आगरा की दयालबाग चौकी अंतर्गत सुरूर बार पर एक व्यक्ति ने तीस हजार रुपए गमन करने का आरोप लगाया है। जब इसकी सूचना पुलिस को दी गई तो मौके पर पहुंची पुलिस के साथ बार मालिक व स्टाफ की दबंगई देखने को मिली। दयालबाग चौकी के अंतर्गत सुरूर बार पर एक व्यक्ति ने तीस हजार रुपए गमन का आरोप लगाया है। वहीं पीड़ित के अनुसार बार मालिक और स्टाफ ने व्यक्ति के साथ अभद्रता भी की। वहीं जब मीडिया कर्मी वहां पहुंचे और सीसीटीवी फुटेज देखने की मांग की तो बार कर्मियों ने सीसीटीवी फुटेज दिखाने से इनकार कर दिया। वहीं जब पुलिस को बुलाया गया तो बार मालिक ने कहा कि चाहे थाना इंचार्ज ही क्यों ना आ जाए, हम फुटेज नहीं दिखाएंगे। तभी दयालबाग चौकी इंचार्ज सुमित नागर वहां पहुंचे और फुटेज देखने की मांग की। इस पर बार मालिक ने चौकी इंचार्ज को अपनी गुंडई दिखाई, जिस पर कड़ी मशक्कत के बाद सीसीटीवी फुटेज को चौकी इंचार्ज ने देखा, लेकिन फुटेज देखने के बाद भी यह साफ नहीं हो पाया पैसे का गमन सुरूर बार द्वारा हुआ है या नहीं। फिलहाल पुलिस आगे की कार्यवाही में जुट गई है।